सवाल पूछा है, दूढ को बागवट्टी जी ने बोला है, शाम को ही पीना है अब इनका प्रशनी है कि हम सुबह चाई पीते हैं, कौफी पीते हैं, तो दूढ उसमें होता ही है तो क्या करें बागवट्ट जी के किसी भी शब्द कोश में चाए भी नहीं है कौफी भी नहीं है क्योंकि बागवट्ट जी साड़े तीन हजार साल पहले हुए ये चाए कौफी तो ढ़ाई तीन सो साल पुरानी है जादा से जादा चार सो साल पुरानी तो चाई कॉफी के बारे में उनका पूरा शास्त्र मौन है मने कहीं एक भी सूत्र ऐसा नहीं है जहां चाई और कॉफी का जिक्राता है हाँ, काढ़े का जिक्रुनों ने किया है काढ़े का जिक्रुनों ने किया है वो ये कहते हैं कि जो काढ़ा आपके वाध को कम करे, आपके पित्ट को कम करे, और कफ को कम करे, ऐसा कोई भी काढ़ा दूद के साथ मिला कर सुबह पिया जा सकता है। कोई भी काड़ा जैसे आज आप काड़ा पीने जा रहे हैं वो अरजुन की छाल का काड़ा है अरजुन की छाल का काड़ा आप जानते हैं वात को सबसे तेजी से कम करने वाला है शरीर की जो एसिडिटी होती है रक्त की एसिडिटी एक होती है पेट की एसिडिटी उससे भी ज्यादा खराब है रक्त की एसिडिटी खून की अमलता ही है जो हर्ट अटेक लाती है तो रक्त की एसिडिटी को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में बागवट जी ने बताई है तो वह अरजुन की छाल है तो आज आप काढ़ा पिएंगे अरज उनकी छाल का काढ़ा दूद में बना कर पिएं तो आपके लिए आउशदी है जी नहीं नहीं गरम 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 क्योंकि वो आउशदी है भोजन नहीं है भोजन और आउशदी में अंतर बताया भोजन वो है जो 24 गंटे में आप नियमित रूप से आपके पेटकी आवशक्ता के अनुसार खाएं और सालों साल खाते जाएं आउशदी वो है जो थोड़े समय के लिए तातकालिक प्रभाव के लिए आप पिएं तो ये काढ़ा आउशदी है सुबह के अगर समय नवंबर दिसंबर जनवरी ये तीन महीने हैं जो वात के महीने माने जाते हैं फिर गरमि के हिसाब से सुबह काढ़ा पी सकते हैं बात को दूर करने वाली आउशदीयों का दूद मिला कर और गरम काढ़ा सभी गरम है ठंडा काढ़ा कोई है नहीं इस देश में बनता भी नहीं तो आप सुबह दूद पी नहीं चाहते हैं तो काढ़े के रूप में पीजिए मने तो उसमें अरजुन की छाल का पाउडर डाल के पीजिए तो दो फाइदे होंगे बविश्य के लिए आपको हर्ट अटेग फ्री होने की गारंटी बविश्य के लिए और अब तक आप में जो कच्रा खा लिया है इसके निकल जाने की गारंटी क्योंकि ये जो अरजुन की चाल का पाउडर है रक्त को सबसे ज़्यादा शुद्द करता है और कच्रा रक्त में ही सबसे ज़्यादा जमा होता है जिसको कॉलेस्ट्रॉल कहते हैं वो कच्रा ही है तो अब तक आपके रक्त में जो कॉलेस्ट्रॉल जमा है इसको निकालना है बाहर तो अरजुन की चाल इ चाहे बिलती है और देड़ सो रुपय किलो कॉफी मिलती है और बीस रुपय किलो अर्जुन की चाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिये मारवाड़ी बनिये कुछ तो अपने रक्त में लाईए मारवार का, राजिस्थान का, गुजरात का तो 20 रूपए किलो की अर्जुन की छाल नियमित रूप से आप पीजे मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूँ कि आप सब अपने घर में तीन महीने ये जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, अभी तो दिसंबर पूरा तो निकल गया, लेकिन जनवरी अभी बाकी है, तो 30 दिन आगे जनवरी के रोज सबेरे अर्जुन की छाल का पाउडर दूद में डाल कर पीते रहिए और अगले साल का याद रखिए नवंबर, दिसंबर, जनवरी, तो ये तीन महीने अर्जुन की छाल पिया तो पूरे साल बर का कच्रा निकालता है और अगले सालों की गारंटी, हर्ट अटेक फ्री, क्वांटिटी कितनी रहनी चाहिए एक गिलास दूद, तो आधा चमच अर्जुन की छाल का पाउडर, आधा चमच मने टी स्पून और इसमें अगर गुड मिलाएंगे तो बहुत अच्छा, गुड, गुड नहीं मिले तो एक गुड जैसी चीज आती है, काकवी, काकवी आप समझते हैं, गुड को बनने से पहले की स्टेज है वो तरल गुड होता है, तरल गुड, लिक्विट फार्म का गुड, वो काकवी कहला था, तो या तो काकवी, या तो गुड, नहीं मिले तो खांड, खांड आप समझते हैं, और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा, शक्कर नहीं, क्योंकि बाग बट्टीजी के सूची में कहीं शुगर नहीं है, क्योंकि शुगर बनती नहीं थी साड़े तीन हजार साल पहले गुड़ बनता था काकवी बनती थी, खांड बनती थी बूरा बनता था, चीनी बनना 200-200 साल से शुरू हुआ है जी जी, मिश्री बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आपने कहा मुझे भूल गया, मैं आप से पहले ही कहना चाहता मिश्री मिठाईयों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है गुड से भी उची है मिश्री तो मिश्री मिले शुद तो वो डालिए आपके अरजुन की चाल और दूद के काड़े में नहीं तो गुड डालिए नहीं तो काक्वी डालिए नहीं तो खांड डालिए अंत में कुछ नहीं मिलता तो बूरा डाली और बूरा वो वाला जो राजिस्थान में बनता है बिहार में बनता है उत्तर प्रदेश में, यहां का नहीं, चीनी को पीस के बूरा, वो चीनी ही है, बूरा नहीं है, सोंट है तो बहुत अच्छा है, सोंट जो है, अरजुन चाल सोंट अगर मिला के उपयोग करें, तो सर्वोत्तम वात नाशक काड़ा होता, सर्वोत्तम, अरजुन चाल और है वात को खतम करने का तो वात के रोगी तो जरूर पिया है इसको और वात के रोग क्या क्या है आप जानते हैं कल और परसों में और विस्तार से बताने वाला हूं और किताबों में तो पूरी लिस्ट है वात के रोग क्या पित्त के क्या कफ के क्या यह गुटने का दर्द कमर का दर्द, कंदे का दर्द, हर्ट अटेक डाइबिटीज, ये सब बात के रोग